Welcome to our channel. आज हम General Science में Chemistry के मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को देखने वाले हैं। ये पार्ट टेन है। पार्ट वन से लेकर पार्ट नाइन तक अगर आपने नहीं देखा है तो General Science का जो प्लेलिस्ट है फॉर RRC Group D, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वहां पर जाकर उस प्लेलिस्ट में सारे ही वीडियोस देख सकते हैं। सिर्फ Chemistry के मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज नहीं, इसके अलावा फिजिक्स के भी बहुत सारे एमसीक्यूज हमने डिस्कस किए हैं। इसके अलावा लाइफ साइंस के बहुत सारे इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज डिस्कस किए हैं जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे क्वेश्चन रेलवे में पूछा जाता है उसी तरह के क्वेश्चन को जो है हमने डिस्कस किया है। तो General Science का जो प्लेलिस्ट है इसे चेक करना मत भूलना। इस वीडियो को देखने के बाद लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है General Science का प्लेलिस्ट का। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए फाइनली इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उनको डिस्कस कर लेते हैं। Which gas can be fixed in atmosphere by lightning? Nitrogen, argon, oxygen, carbon dioxide. तो इसका जो सही जवाब है ये है नाइट्रोजन। तो नाइट्रोजन बेसिकली नाइट्रोजन फिक्सेशन होता है। नाइट्रोजन फिक्सेशन के बाद जो है प्लांट बेसिकली नाइट्रेट के फॉर्म में जो है इसे एब्जॉर्ब करती है। तो कैसे ये होता है थोड़ा सा ये प्रोसेस को डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपके दिमाग में रहे और एग्जाम में जो है कोई गलती ना हो। तो, तो जब लाइटनिंग होता है तो क्या होता है, नाइट्रोजन ऑक्सीजन जो है ये एटमोस्फियर में कंबाइन हो जाते हैं और जो है यहाँ पे नाइट्रोजन ऑक्साइड फॉर्म होता है। फिर नाइट्रोजन ऑक्साइड जो है ये रेन वाटर के साथ जो है ये रिएक्ट करता है और डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड यहाँ पे फॉर्म होता है। फाइनली ये जो नाइट्रिक एसिड है यहाँ पे जो डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड फॉर्म हुआ उसके बाद क्या होता है, ये नाइट्रिक एसिड जो है ये बेसिकली जो भी सॉइल में जो मिनरल्स प्रेजेंट होते हैं इसके साथ रिएक्ट होके ये नाइट्रेट फॉर्म करता है। फाइनली ये जो नाइट्रेट है ये प्लांट के द्वारा जो है एब्जॉर्ब किया जाता है। तो याद रखना नाइट्रोजन फिक्सेशन जो है ये होता है through lightning. Oxides of non metals are, तो ऑक्साइड्स ऑफ नॉन मेटल्स तो बेसिकली ये क्वेश्चन जो है काफ़ी बार बना है। ऑक्साइड्स ऑफ मेटल जो है ये बेसिकली कैसे नेचर में होते हैं, ऑक्साइड्स ऑफ नॉन मेटल्स जो है ये एसिडिक होते हैं या बेसिक होते हैं। तो ऑक्साइड्स ऑफ नॉन मेटल जो है ये बेसिकली एसिडिक इन नेचर होते हैं, ये ध्यान रखना, क्वेश्चन काफ़ी बार बना है। और ठीक इसका ऑपोजिट अगर पूछा है ऑक्साइड ऑफ मेटल, तो ऑक्साइड ऑफ मेटल जो है ये बेसिक इन नेचर होते हैं। तो अलग अलग बिल्कुल ध्यान रखना। थोड़ा सा डिस्कस भी कर लेते हैं। Non metal oxides are basically formed by reaction with oxygen. तो नॉन मेटल ऑक्साइड्स कैसे फॉर्म होते हैं, वो जो है ऑक्सीजन के साथ जैसे ही रिएक्ट होते हैं उसके बाद जो है यहाँ पे non metal oxides basically form होते हैं। और यहाँ पे अगर हम देखें, अगर ये रिएक्ट करते हैं, मान लीजिए बेसिस के साथ अगर रिएक्ट करते हैं तो सॉल्ट और वाटर यहाँ पे फॉर्म होता है। Which of the following is used to make plastic? तो इनमें से कौन सा जो है बेसिकली मटेरियल को यूज़ किया जाता है फॉर मेकिंग प्लास्टिक। तो अगर हम देखें प्लास्टिक इंडस्ट्री में अगर हम बात करें तो इथिलीन को सबसे ज़्यादा जो है यूज़ में लिया जाता है प्लास्टिक बनाने में। इवन ये भी कहा जाता है कि प्लास्टिक जो है जो बनाया जाता है इसका बिल्डिंग ब्लॉक ही जो है ये इथिलीन है। तो ये क्वेश्चन काफ़ी बार बना है बहुत सारे एग्जाम में, तो ध्यान रखना। इवन सिक्सटी परसेंट जो प्लास्टिक इंडस्ट्री में अगर देखा जाए तो सिक्सटी परसेंट से भी ज़्यादा जो है ये इथिलीन को ही याद आप अगर देखें तो इथिलीन को ही यहाँ पे सॉरी यूज़ किया जाता है। और यहाँ पे इसी वजह से जो है हम पॉलीथीन जो यूज़ करते हैं उसका जो नाम होता है पॉलीइथिलीन होता है। तो यही बेसिकली है प्लास्टिक। बेसिकली अगर हम देखें तो यहाँ पे इथिलीन को काम में लिया जाता है, बहुत ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है। साथ में इसे बिल्डिंग ब्लॉक भी कहा जाता है प्लास्टिक का।
Addition of which of the following give fizz to soft drinks, ये क्वेश्चन काफ़ी बार अलग अलग टाइप में पूछा गया है। पूछा जाता है कि कभी कभी एक और क्वेश्चन बनता है, ध्यान रखना, वो भी क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। बनता है कि सॉफ्ट ड्रिंक्स या फिर कोल्ड ड्रिंक्स जो बेसिकली हम कहते हैं नॉर्मल हमारे लैंग्वेज में, जो सॉफ्ट ड्रिंक्स हैं बेसिकली, तो यहाँ पे जो है कौन सा गैस को यूज़ किया जाता है। अगर गैस पूछा जाए तो ध्यान रखना कार्बन डाइऑक्साइड गैस को यूज़ किया जाता है, या फिर कौन से यहाँ पे एसिड जो है यूज़ किया जाता है, ये अगर पूछा जाए तो ये बेसिकली जो है कार्बनिक एसिड यूज़ किया जाता है। कार्बनिक एसिड यहाँ पे यूज़ किया जाता है। कभी कभी कार्बनिक एसिड डायरेक्ट नहीं लिखा होता है तो ध्यान रखना एच सी ओ थ्री इसका फॉर्मूला है, ठीक है, एच सी ओ थ्री। ये नोट डाउन रख करके रख लें, क्योंकि कभी-कभी जो है यहाँ पे जो है इस तरह नहीं लिखा हुआ होता है, रादर देन उनका जो है केमिकल फार्मूला जो है यहाँ पे लिखा होता है। तो बेसिकली जो बबल्स फॉर्म करते हैं, बबल्स फॉर्म होकर जो ये फीज बेसिकली सॉफ्ट ड्रिंक्स में आपको देखने मिलता है, तो बेसिकली जो होता है ये कार्बनिक एसिड के वजह से होता है, और कार्बनिक एसिड का जो फार्मूला है ये है H C O three. Chemically rust इस तो रस्ट बेसिकली क्या है केमिकली, तो अगर हम देखें यहाँ पे थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, तो रस्ट कैसे फॉर्म होता है। तो रस्ट बेसिकली क्या है, ये रेडिश ब्राउन कलर का एक ऑक्साइड होता है, आपने जरूर देखा होगा। अगर मान लीजिए कोई भी यहाँ पे iron metal, for example iron metal अगर रिएक्ट करता है ऑक्सीजन के साथ, अगर वो प्रेजेंस में, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में रहता है और आयरन मेटल के साथ अगर रिएक्ट करता है तो यहाँ पे जो है रेडिश ब्राउन कलर का जो है ऑक्साइड फॉर्म करता है due to the presence of water and air. Water and air के प्रेजेंस में अगर ऑक्सीजन अगर किसी भी, अगर मान लीजिए आयरन मेटल के साथ रिएक्ट करता है तो यहाँ पे जो है यहाँ पे रस्ट फॉर्म करता है, जिसे हम जो है रेडिश ब्राउन ऑक्साइड के फॉर्म पे जो है देख सकते हैं। तो बेसिकली इसका केमिकल नेम क्या है ये पूछा गया है, तो इसका जो केमिकल नेम है ये है हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड, इसका जो है केमिकल नेम है। तो ये भी ध्यान रखना। कभी-कभी ये भी पूछा जाता है, एक बात याद रखना, रस्ट जो फॉर्म होता है तो ये कौन सा प्रोसेस है, तो ये याद रखना ये केमिकल प्रोसेस है। ये भी क्वेश्चन एक बार बना था, रस्ट जो आयरन रस्ट जो फॉर्म करता है ये कौन सा प्रोसेस है, फिजिकल प्रोसेस है, केमिकल प्रोसेस है, तो ये बेसिकली जो है केमिकल प्रोसेस है। तो ये भी क्वेश्चन ध्यान में जरूर रखना। The fibre such as nylon and polyester that are made of chemical substance are called. तो नायलॉन हो गया, फिर पॉलिस्टर हो गया, ये सारे जो है कौन से बेसिकली फाइबर से बनाए जाते हैं, तो ये बेसिकली सिंथेटिक फाइबर से जो है बनाए जाते हैं। बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है नायलॉन, आपको भी पता है, पॉलिस्टर वगैरह, तो ये जो है बेसिकली सिंथेटिक फाइबर से बनाए जाते हैं। अब ये भी क्वेश्चन बनता है, सिंथेटिक फाइबर जो है ये कहाँ से ऑब्टेन किया जाता है, ये क्वेश्चन बिल्कुल बन सकता है। तो सिंथेटिक फाइबर जो है ये पेट्रोकेमिकल से जो है ये ऑब्टेन किया जाता है। Which of the following is called flower of zinc. तो फ्लावर ऑफ जिंक जो है इनमें से कौन सा बेसिकली कंपाउंड को कहा जाता है, zinc oxide, zinc bromide, zinc sulphate, zinc phosphate. तो इसका जो सही जवाब है ये है option number one, zinc oxide. Zinc oxide जो है इसे कहा जाता है फ्लावर ऑफ जिंक। अब बेसिकली इसे जो है कैसे ऑब्टेन किया जाता है ये भी क्वेश्चन बहुत बार बना है, कौन सा कलर का होता है ये क्वेश्चन बना है, कौन से इंडस्ट्री में यूज़ किया जाता है ये भी कभी कभी बना है। तो थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। बेसिकली जिंक को बर्न करने के बाद जो भी रिमेनिंग इसमें रह जाता है, जो व्हाइट कलर का पाउडर रह जाता है, इसे बेसिकली कहा जाता है जिंक ऑक्साइड, ठीक है। तो जिंक को बर्न करने के बाद जो पाउडर रह जाता है इसे जिंक ऑक्साइड कहा जाता है। व्हाइट कलर का होता है, ध्यान रखना, व्हाइट कलर का ये पाउडर होता है। और इसके जो है कौन से इंडस्ट्री में यूज़ किया जाता है, इसे लार्ज स्केल में जो है कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में जो है इसे काम में लिया जाता है, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में इसे काम में लिया जाता है। तो ये सारी चीज़ें याद रखना, यहाँ से क्वेश्चन जरूर बनता है। What is the atomicity of phosphorus. तो एटोमिसिटी ऑफ फास्फोरस बेसिकली क्या होता है, एटोमिसिटी कितना होता है इसका, तो सबसे पहली बात जो है एटॉमिसिटी के बारे में थोड़ा जान लेते हैं, उसके बाद जो है यहाँ पे आसान होगा इसका एटॉमिसिटी बताना। तो number of atom present in single molecule is called atomicity. तो नंबर ऑफ एटम, कितना नंबर ऑफ एटम प्रेजेंट है सिंगल मॉलिक्यूल्स में उस पर्टिकुलर एलिमेंट का, तो यहाँ पे ये पता चलेगा कि उसका एटॉमिसिटी कैसा, मतलब कितना है। तो अगर मान लीजिए सिंगल एटम है तो उसे हम मोनो एटॉमिक कहेंगे, दो अगर उसमें एटम प्रेजेंट है एक मॉलिक्यूल में तो उसे डाई एटॉमिक कहेंगे, तीन है तो ट्राई एटॉमिक, और चार है तो क्या कहेंगे, टेट्रा एटॉमिक जो है इसे कहेंगे। तो फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं अगर सिंगल एटम है, फॉर एग्जांपल हीलियम, हीलियम में जो है ये सिंगल एटम है तो उसका एटॉमिसिटी जो है ये क्या कहेंगे, मोनोएटॉमिक है। और अगर हम अगर दो एटम प्रेजेंट है, ये भी एग्जांपल एक देख लेते हैं, ऑक्सीजन, जैसे O2 हम लिखते हैं ना ऑक्सीजन, तो यहाँ पे जो है दो एटम प्रेजेंट है एक मॉलिक्यूल में, तो इसे हम क्या कहेंगे, ये डाई एटॉमिक है। इसी तरह जो है फास्फोरस जो है ये बेसिकली टेट्रा एटॉमिक है, इसके जो है अगर हम मॉलिक्यूल्स में देखें तो चार एटम प्रेजेंट होता है। क्वेश्चन काफ़ी बार बना है, ध्यान रखना। फास्फोरस का जो एटॉमिसिटी है बेसिकली ये टेट्रा एटॉमिक है, यहाँ पे जो है चार एटम प्रेजेंट है इनके मॉलिक्यूल में। इसी तरह अगर तीन का भी देखें तो फॉर एग्जाम्पल ले लेते हैं सी ओ टू ले लेते हैं, C O two carbon dioxide, तो ये जो है बेसिकली अगर हम देखें तो ये जो है ट्राई एटॉमिक बेसिकली है। तो ट्राई एटॉमिक यानी कि तीन जो है यहाँ पे एटम्स प्रेजेंट है इनके मॉलिक्यूल्स में, टेट्रा एटॉमिक यानी कि चार प्रेजेंट है, चार एटम प्रेजेंट है इनके मॉलिक्यूल्स में। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ समझ में आ गया होगा आपको definitely. Chemical formula of nitric acid, देखिए ये क्वेश्चन तो बहुत आसान है, बहुत सारे स्टूडेंट कहेंगे कि ये क्वेश्चन बहुत आसान है, लेकिन होता क्या है बेसिकली ये जो है आसान क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं तो उस समय जो है जब एग्जाम में बैठे हुए होते हैं तो ये बेसिकली दिमाग से आउट हो जाता है। तो इस तरह के क्वेश्चन को बिल्कुल बीच बीच में आपको रिवीजन जरूर करना चाहिए। तो इसका जो केमिकल फार्मूला है ये है एच एन ओ थ्री, इसका केमिकल फार्मूला है, ठीक है। कार्बनिक एसिड का भी हमने डिस्कस किया था तो इसमें मिक्सअप मत करना, एच सी ओ थ्री जो है ये कार्बनिक एसिड का होता है और नाइट्रिक एसिड का जो केमिकल फार्मूला है ये है एच एन ओ थ्री, इसका केमिकल फार्मूला है। Everything in the universe is made up of material which scientist have named. तो इसे बेसिकली क्या नेम दिया गया है, तो इसे जो है बेसिकली कहा जाता है मैटर। तो यहाँ पे एग्जामिनर ने बहुत अच्छा से जो है क्वेश्चन को थोड़ा सा फ्रेम किया है, तो यहाँ पे जो है बिल्कुल ध्यान रखना, इस तरह के क्वेश्चन भी बनते हैं रेलवे के एग्जाम में। Everything in this universe is made up of material scientist have named it as matter. अभी एक इंपॉर्टेंट बात डिस्कस कर लेते हैं। General Science तो हम पढ़ा रहे हैं, बहुत सारे वीडियोस बन चुके हैं, प्लेलिस्ट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो यहाँ पे जो है जो मेन चीज़ जो है यहाँ पे रह जा रहा है वो है Current Affairs. इसी वजह से जो है Current Affairs 2021 का हमने रिसेंटली जो है बुकलेट लॉन्च किया है एट्टी फाइव रुपीज़ में। लेना कैसे है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ पे जाना है आपको, क्लिक करना है, बाय का ऑप्शन मिलेगा, अपना नाम, फोन नंबर, ईमेल आईडी भरना है और उसके बाद जैसे आप एट्टी फाइव रुपीज़ पे कर देते हैं आपको अपना मेल आईडी खोल लेना है, आपके मेल आईडी में फाइल भेज दिया जाता है जहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपल है प्रोसेस, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, क्लिक करना है, उसके बाद सिंपल प्रोसेस फॉलो करना है, जैसे नाम, ईमेल आईडी, फोन नंबर ये भर देना है। जैसे आप पेमेंट कर देते हैं आपके मेल आईडी में फाइल भेज दिया जाता है जहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन थोड़ा सा देख लेते हैं कि किस तरह हमने अरेंज किया है Current Affairs को, बहुत अच्छे तरीके से अरेंज किया है। जैसे 2021 में जितने अवार्ड्स एंड ऑनर्स दिए गए हैं उसका एक सेक्शन रखा है, इंडेक्स यानी कि अलग अलग इंडिया का जो रैंकिंग है अलग अलग इंडेक्स में इसका एक सेक्शन रखा है। तो सेक्शन वाइज यहाँ पे डिवाइड कर रखा है ताकि याद रखने में आसान हो, मिक्सअप नहीं किया है, बहुत अच्छा से आपके लिए अरेंज करके बनाया गया है क्योंकि Current Affairs से काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं रेलवे जो स्टूडेंट है इनके लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो sports current affair, international current affair, जितने बुक्स एंड ऑथर्स, जितने अलग अलग government schemes, state government, central government के schemes, appointments, defence current affair, summits, उसके बाद miscellaneous current affair. Miscellaneous current affair में science and technology current affair भी कवर अप किया गया है, स्टेट Current Affairs भी कवर अप किया गया है, साथ में मिसलेनियस Current Affairs भी कवर अप किया गया है। इसके अलावा जो है अपेंडिक्स भी हमने आपको दे दिया है। जैसे अपेंडिक्स के सेक्शन में अगर हम देखें brand ambassador 2021, GI tag 2021, Covid 19 के वेरिएंट्स का नाम अलग अलग जो डब्ल्यू एच ओ के द्वारा दिया गया है, foreign civilian award given to PM Modi, जितने भी सिविलियन अवार्ड दिए गए हैं अलग अलग जो है कंट्री के द्वारा, और Time magazine person of the year, यहाँ पे बेसिकली हर साल ये डिक्लेयर किया जाता है और यहाँ से क्वेश्चन बनता है person of the year, entertainer of the year, तो इस तरह जो है हीरोज ऑफ द ईयर, ये सब एथलीट ऑफ द ईयर, ये सब जो है क्वेश्चन यहाँ पे कवर अप किया है। तो इसी तरह जो है बुकलेट को बनाया गया है। तो इसका जो है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, इस बुकलेट को लेना मत भूलना, Current Affairs अच्छा से प्रिपेयर हो जाएगा। चलिए Current Affairs तो प्रिपेयर हो गया। General Knowledge 2021 का भी बुकलेट लेना बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि 35 most important topics from general knowledge हमने कवर अप किया है। 2021 का जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स हैं, एक बार वीडियो को पॉज करके जरूर देख लेना। 35 मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है इसे हमने कवर अप किया है। सिर्फ Current Affairs अगर आप पढ़ के जाते हैं तो भी कहीं ना कहीं जो है यहाँ पे मार्क्स जरूर मिस हो सकता है, क्योंकि इन सारे टॉपिक्स को जो है इन डिटेल में पढ़ना भी बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो इसी वजह से जो है General Knowledge 2021 का बुकलेट आप बिल्कुल ले सकते हैं। इसका जो है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये जो है इसका प्राइस है सेवेंटी फाइव रुपीज़, लेकिन यहाँ पे कॉम्बो लिंक भी है। अगर आप यहाँ पे current affairs 2021 plus general knowledge 2021 का बुकलेट लेते हैं तो ये जो है वन फिफ्टी रुपीज़ में आपको अवेलेबल हो जाएगा। थोड़ा सा हमने यहाँ पे डिस्काउंट भी दे दिया है और यहाँ पे जो है ये कॉम्बो लिंक से आपको लेने का बिल्कुल हम रिकमेंड करेंगे क्योंकि थोड़ा सा डिस्काउंट भी मिल जाएगा और Current Affairs साथ में General Knowledge बहुत अच्छा से आप प्रिपेयर भी कर पाएंगे। लेकिन रेलवे का एग्जाम है, रिसेंटली हुआ था एनटीपीसी का एग्जाम, तो आपने जरूर देखा होगा कि जो है जो करंट ईयर है, जैसे 2020 का तो Current Affairs पूछा गया था, लेकिन 2019 का भी पूछा गया था। इसी वजह से जो है रिकमेंडेशन यही रहेगा कि दो साल का Current Affairs प्रिपेयर करके जाए। इसीलिए Current Affairs 2020 एंड 21 और साथ में General Knowledge 2021 का बुकलेट आप ये जो है रिकमेंड रहेगा। जितने भी रेलवे वाले स्टूडेंट हैं, आप अगर RRC Group D का एग्जाम देने वाले हैं तो 2020 अलग अलग भी ले सकते हैं। जैसे अलग अलग आप लेते हैं तो Current Affairs 2020 का लेते हैं तो ये फिफ्टी रुपीज़ का प्राइस है, 2021 का एट्टी फाइव रुपीज़ प्राइस है और General Knowledge का जो है इसका प्राइस है सेवेंटी फाइव रुपीज़। तो यहाँ पे हो जाता है टू हंड्रेड टेन रुपीज़, लेकिन ये कॉम्बो लिंक है इसलिए वन एट्टी फाइव रुपीज़ में आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो रिकमेंडेशन यही रहेगा, अगर आप RRC Group D का एग्जाम देने वाले हैं तो General Knowledge का ये बुकलेट आप जरूर ले लेना, बहुत अच्छे से Current Affairs प्रिपेयर हो जाएगा आपका तो है दो साल का, और General Knowledge भी अच्छा से आपका प्रिपेयर हो जाएगा, तो आपको कोई यहाँ पे दिक्कत नहीं होने वाला है। कुछ स्टूडेंट ये भी कहेंगे कि General Knowledge 2020 इसमें नहीं है, तो वो अपेंडिक्स में 2020 का हमने बहुत सारे सेक्शन ऐड कर दिया है और कुछ जो है 2021 के जो है General Knowledge में भी ऐड ऑन है, तो यहाँ पे कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाला है। ये कॉम्बो पैक बिल्कुल लेना लेना मत भूलना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Chalcopyrite is the ore of, तो कैल्कोपाइराइट जो है बेसिकली ये किसका ओर है, तो कैल्कोपाइराइट जो है ये जो है ये कॉपर का ओर है। तो ध्यान रखना, बहुत बार ये क्वेश्चन बना है, अलग अलग ओर के बारे में पूछा जाता है, जैसे बॉक्साइट वगैरह, इससे जो है बहुत सारे क्वेश्चन ऑलरेडी बन चुके हैं, ये बहुत ज़्यादा कॉमन हो चुका है, इसीलिए हमने थोड़ा सा जो है यहाँ पे थोड़ा सा टफ यहाँ पे लिया है कि हाँ बच्चे जो है ये टॉपिक को मिस ना करें। आगे बढ़ते हैं, ये solution of weak acid and its salt is called. तो वीक एसिड और इसका जो है बेसिकली सॉल्ट को क्या कहा जाता है, तो इसे जो है बेसिकली बफर सॉल्यूशन कहा जाता है। बफर सॉल्यूशन का अगर हम डेफिनेशन देखें तो बफर सॉल्यूशन बेसिकली क्या होता है, ये buffer solution is either a weak acid and its salt with strong base और weak base and its salt with strong acid. ये बेसिकली बफर सॉल्यूशन का जो है ये बेसिकली डेफिनेशन है। तो यहाँ पे क्या है, solution of weak acid and its salt, तो ये बेसिकली जो है ये बफर सॉल्यूशन है। एक हो सकता है बफर सॉल्यूशन। इसके अलावा अगर हम देखें यहाँ पे weak base and its strong जो है यहाँ पे सॉल्ट अगर प्रेजेंट है तो ये भी जो है बफर सॉल्यूशन कहलाता है। The sulfide ores are converted into oxide by heating strongly in the presence of excess air. The process is known as. तो इस प्रोसेस को बेसिकली क्या कहा जाता है, तो यहाँ पे देखिए कंफ्यूज मत होना क्योंकि यहाँ पे दो चीज़ आपको अलग अलग बताया जाएगा, एक रोस्टिंग के बारे में, एक कैल्साइनेशन के बारे में आपको बताया जाएगा। तो सल्फाइड ओर जो है इसे कन्वर्ट किया जाता है into oxide by heating strongly in the presence of excess air. तो इस प्रोसेस को बेसिकली रोस्टिंग कहा जाता है, ठीक है। अलग अलग नोट डाउन कर लेना, इस प्रोसेस को जो है बेसिकली रोस्टिंग कहा जाता है। और एक प्रोसेस होता है जिसे कैल्साइनेशन कहा जाता है। यहाँ पे कंफ्यूज इसीलिए मत होना क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा जो है डिफरेंस है। कैल्साइनेशन में बेसिकली क्या होता है, कैल्साइनेशन जो है ये प्रोसेस में क्या होता है, ये इसमें भी जो है बेसिकली अगर हम यहाँ पे पर्टिकुलरली अगर हम यहाँ पे कंपाउंड को देखें तो यहाँ पे जो है जो कंपाउंड है तो यह है कार्बोनेटेड ओर। कार्बोनेटेड ओर जो है इसे बेसिकली चेंज किया जाता है ऑक्साइड में, heating strongly in the absence of air, और इसे जो है कैल्सिनेशन कहा जाता है। सल्फाइड ओर रहेगा in the presence of ore, अगर इसे ऑक्साइड में कन्वर्ट किया जाता है रोस्टिंग, ठीक है। तो याद रखना रोस्टिंग इसका सही आंसर होगा, इस प्रोसेस को रोस्टिंग कहा जाता है। वही कार्बोनेटेड ओर रहा और इसे ऑक्साइड में फॉर्म किया जा रहा है, स्ट्रांगली हीट यहाँ पे प्रोड्यूस किया जा रहा है in the absence of air, तो इस प्रोसेस को कैल्सिनेशन कहा जाता है। तो अलग अलग बिल्कुल ये ध्यान रखना, ये क्वेश्चन बिल्कुल बनता है। Alkenes are hydrocarbon which have at least one carbon carbon. तो ये यहाँ पे अगर हम देखें तो एल्कीन्स बेसिकली क्या होते हैं, ये जो है ये अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं। और एल्कीन्स में अगर हम देखें तो यहाँ पे at least one carbon carbon जो है ट्रिपल बॉन्ड ये होता है। तो इसका सही आंसर है ट्रिपल बॉन्ड जो है एटलीस्ट वन जो है यहाँ पे कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड होता है। इसके अलावा एल्काइंस भी, ये भी ध्यान रखना A L K E N E S, तो एल्कीन्स भी यहाँ पे अगर हम देखें तो ये भी जो है अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं और यहाँ पे एटलीस्ट वन कार्बन जो है कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड होता है। तो यहाँ पे कंफ्यूज मत होना, नोट डाउन अलग अलग बिल्कुल कर लें। आगे बढ़ते हैं। Sodium compound which is use permanently to remove the hardness of water. तो कौन सा बेसिकली सोडियम यहाँ पे कंपाउंड का यूज किया जाता है for permanently removing the hardness of water, तो ये है सोडियम कार्बोनेट। सोडियम कार्बोनेट भी यहाँ पे लिखा हुआ दिया जा सकता है आपको, केमिकल नेम भी लिखा हुआ दिया जा सकता है या फिर कॉमन नेम यहाँ पे लिखा हुआ होता है। सोडियम कार्बोनेट का कॉमन नेम क्या है, वॉशिंग सोडा। तो ये ध्यान रखना, वॉशिंग सोडा भी यहाँ पे बेसिकली यहाँ पे आपको जो है लिखा दिया जा सकता है ऑप्शन में, तो यहाँ पे गलती मत करना। Carbon compound have low melting and boiling point because, carbon compound जो होते हैं ये बेसिकली इनके जो है low melting and boiling point क्यों होते हैं, बेसिकली अगर हम कार्बन कंपाउंड्स को देखें, अगर हम एक मतलब कार्बन कंपाउंड्स को अगर हम कंसिडर करें तो कार्बन कंपाउंड्स में जो बॉन्ड होता है बेसिकली ये बेसिकली कोवेलेंट इन नेचर होते हैं और जो है इनके बीच में जो फोर्सेस रहते हैं ये बहुत वीक होते हैं, उतना ज़्यादा स्ट्रांग नहीं होते हैं, जिसके वजह से इनका जो है मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट जो है बहुत ज़्यादा कम होता है। तो कार्बन कंपाउंड जो है ये जो है कोवेलेंट इन नेचर होते हैं, तो ये ध्यान रखना, they are covalent in nature, इस वजह से इनका low melting and boiling point होता है। The process of seeping of water into the ground is called. तो इसे बेसिकली क्या कहा जाता है, इसे इनफिल्ट्रेशन जो है ये कहा जाता है। इनफिल्ट्रेशन का अगर हम डेफिनेशन देखें तो इनफिल्ट्रेशन का डेफिनेशन क्या है, infiltration is the process by which water on ground surface enter the soil. तो ये जो है सॉइल जो है ये पोरस होते हैं या फिर रॉक्स जो है ये पोरस होते हैं, जहाँ से जो है ये वाटर जो है पास होता है। तो ये बेसिकली सीपिंग ऑफ वाटर होता है from the ground surface to the soil, तो इसको जो है हम इनफिल्ट्रेशन कहते हैं। Which one of the following is not an element, इनमें से कौन सा जो है एलिमेंट नहीं है? ग्रेफाइट, सिलिका, जर्मेनियम, मर्क्यूरी। तो यहाँ पे अगर हम देखें ग्रेफाइट बेसिकली एलिमेंट है, जर्मेनियम भी ये जो है बेसिकली एलिमेंट है, मर्क्यूरी भी एलिमेंट है, लेकिन सिलिका जो है ये बेसिकली कंपाउंड है। ठीक है, ये क्वेश्चन बना है दो तीन बार, थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है। ये बेसिकली कंपाउंड है, इसका जो बेसिकली नाम है, केमिकल नेम जो है ये है सिलिकॉन डाइऑक्साइड। तो सिलिकॉन डाइऑक्साइड है जिसकी वजह से ये कंपाउंड है, तो ये एलिमेंट नहीं कहलाएगा। तो उसका सही आंसर है यह ऑप्शन नंबर टू, यह है silica. How many sigma bonds are there in methane. तो मीथेन में जो है कितना सिग्मा बॉन्ड्स होते हैं, आप कुछ स्टूडेंट्स को जो है अगर यहाँ पे थोड़ा इनडेप्थ उन्होंने नहीं पढ़ा है, क्लैरिटी नहीं है, तो सोचेंगे सिग्मा बॉन्ड अगेन होता क्या है। तो सिग्मा बॉन्ड बेसिकली जो है सिंगल बॉन्ड को सिग्मा बॉन्ड ही कहा जाता है। तो मीथेन में कितना सिंगल बॉन्ड होता है ये बेसिकली पूछा गया, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। इसका जो सही आंसर है ये है ऑप्शन नंबर वन, फोर, चार जो है ये होते हैं, सी एच फोर जो है इसका फॉर्मूला है, तो सी एच फोर जो है ये होता है ऐसे। तो यहाँ पे जो है बेसिकली अगर हम देखें तो चार जो है यहाँ पे सिग्मा बॉन्ड बेसिकली ये होते हैं। तो सही आंसर है option number one, four. Which of the following is greenish yellow gas with characteristic smell at room temperature. तो यहाँ पे जो है पूछा गया है ग्रीनिश येलोइश जो है ये गैस है और साथ में इसका कैरेक्टरिस्टिक जो है यहाँ पे जो है ये स्मेल भी होता है एट रूम टेम्परेचर, तो ये कौन सा गैस है? तो यहाँ पे जो सही आंसर है यह है basically option number two, chlorine. Chlorine जो है अगर हम क्लोरीन को देखें तो क्लोरीन बेसिकली जो है इसका जो है पंजेंट स्मेल भी होता है, कॉरोसिव इन नेचर होता है और साथ में जो है ये ग्रीनिश येलो कलर का जो है गैस होता है। तो सही आंसर है क्लोरीन। काफ़ी बार क्वेश्चन बना है तो जरूर ये ध्यान में जरूर रखना। The number of particles, for example यहाँ पे अंदर में ब्रैकेट में लिखा गया एटम्स, मॉलिक्यूल्स और ions present in one mole of substance is called. तो ये बेसिकली किसका डेफिनेशन है, यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ जो है डायरेक्ट डेफिनेशन से भी दिए दिए जाते हैं। The number of particles present in one mole of substance is called Avogadro number. तो इसे जो है एवोगैड्रो नंबर बेसिकली कहा जाता है या फिर एवोगैड्रो कांस्टेंट भी इसे कहा जाता है। इसका जो बेसिकली जो वैल्यू होता है, कभी कभी ये पूछा जाता है वैल्यू, तो एक बार ध्यान रखना six point zero two two into ten to the power twenty three इसका जो है ये वैल्यू होता है। इसे एवोगैड्रो कांस्टेंट कहते हैं या फिर एवोगैड्रो नंबर इसे बेसिकली हम कहते हैं। तो ये बिल्कुल ध्यान रखना, नंबर ऑफ पार्टिकल्स जिसमें एटम्स, मॉलिक्यूल्स और ions present in one mole of substance is called basically Avogadro number और एवोगैड्रो कांस्टेंट।
Each element has name and dash. तो ईच एलिमेंट जो है अगर हम देखें जितने भी एलिमेंट है पीरियडिक टेबल में तो सबका एक नाम तो जरूर है और साथ में जो है इनका एक यूनिक केमिकल सिंबल भी है। तो इनका जो है बेसिकली अगर हम देखें एक यूनिक केमिकल सिंबल है और इनका नाम भी बेसिकली है। The compound of metal found in the nature is called. तो compound of metal found in nature is basically, इसे हम क्या कहते हैं, बहुत सारे जो है स्टूडेंट यहाँ पे गलती करते हैं, नेगेटिव मार्किंग भी बहुत सारे यहाँ पे होते हैं, ध्यान रखना। इसे जो है मिनरल कहा जाता है, ना कि ओर कहा जाता है, ठीक है। Compound of metal found in the nature is basically called mineral. जो अर्थ के क्रस्ट में जो भी मिनरल्स पाए जाते हैं यहाँ से बेसिकली जो है मेटल यहाँ पे एक्सट्रैक्ट किया जाता है, तो इसे हम जो है मिनरल्स कहते हैं, ना कि ओर्स कहते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना, गलती ये मत करना। Atomic number of an element is the number of dash in the nucleus of each atom of that element. तो बहुत आसान सा सवाल है, इसमें ज़्यादा जो है टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। तो जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स रहते हैं बेसिकली इसे जो है एटॉमिक हम नंबर बेसिकली कहते हैं। न्यूक्लियस में जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स रहते हैं इसे हम जो है बेसिकली एटॉमिक नंबर कहते हैं। तो आसान सा क्वेश्चन था, ज़्यादा यहाँ पे टाइम वेस्ट करने का जरूरत यहाँ पे नहीं है। First item to classify the element was made by. तो यहाँ पे अगर हम पीरियडिक टेबल में देखें तो पीरियडिक टेबल में धीरे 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 जो है यहाँ पे काम चलता रहा। न्यूलैंड्स के बाद फिर यहाँ पे अगर हम देखें मेंडलीव ने काम किया, फिर मेंडलीव के बाद देखें तो मॉस्ले ने काम किया, तो इसी तरह। लेकिन सबसे पहला आइटम किनके द्वारा किया गया था कि जो है एलिमेंट को क्लासीफाई करने की कोशिश किनके द्वारा किया गया था, तो इसका सही जवाब होगा ये होगा डोबिनियर। डोबिनियर के द्वारा जो है ये किया गया था। डोबिनियर ट्रेड्स के बारे में आपने जरूर पढ़ा होगा, तीन तीन एलिमेंट को अरेंज किया गया था, तो यही बेसिकली है। तो यहाँ पे पहला अटेम्प्ट अगर हम देखें टू क्लासीफाई द एलिमेंट्स, ये बेसिकली जो किया गया था ये डोबिनियर के द्वारा किया गया था। तो वीडियो यहीं खत्म होता है। इसके साथ साथ इंपॉर्टेंट बात यह भी है कि जो हमने बुकलेट लॉन्च किया है करंट अफेयर जनरल नॉलेज, तो इन्हें लेना मत भूलना, बहुत अच्छा से अरेंज किया गया है ताकि आपका करंट अफेयर जनरल नॉलेज अच्छा से प्रिपेयर हो जाए। और साथ में और भी हमारे जो बुकलेट्स हैं जैसे General Science के बुकलेट है फॉर RRC Group D, इसके अलावा जो है जो स्टैटिक जी के बुकलेट है, इनके बारे में जानना है तो बुकलेट का प्लेलिस्ट भी लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, जहाँ पर जाकर सारे बुकलेट के बारे में आप बिल्कुल जान सकते हैं। तो बुकलेट लेना मत भूलना, बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए अगर आप इन बुकलेट्स को लेते हैं, क्योंकि चीज़ों को जो है बहुत अच्छा से यहाँ पे अरेंज किया गया है। वीडियो यहीं तक था, thank you, all the best.